हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ ईवीएस का chapter eight, a treat for mosquito. तो ट्रीट होता है एक, जैसे आप किसी को छोटी सी पार्टी दे दें, जैसे कि ट्रीट फॉर समोसा, आपने अपने फ्रेंड को समोसा खिला दिया, तो मॉस्किटोज़ के लिए मतलब मच्छरों के लिए ट्रीट क्या होगी? इंसानों का खून चूसना, है ना, ये होगी मॉस्किटोज़ की ट्रीट। तो इसी के बारे में हमें बताया गया है कि मॉस्किटो जो होते हैं उनसे कई बीमारियां फैलती हैं, जैसे कि मलेरिया। तो ब्लड टेस्ट, रजत जो है वो आज मतलब वापस आए स्कूल, वो एबसेंट था कई दिनों से। तो उसकी जो फ्रेंड है आरती, वो उससे कहती है कि अब तुम कैसे हो? तो रजत बहुत ही आराम से रिप्लाई करता है कि वो अब ठीक है। जसकीरत कहती है, जसकीरत बोल रही है कि how you must have played a lot while you were at home. वो कहती है कि तुमने काफ़ी मतलब गेम्स खेले होंगे जब तुम घर पे थे। रजत बोलता है कि किसका खेल गेम्स खेलने का मन करता है, खेलने का मन करता है जब उसको फीवर हो। फीवर का मतलब होता है बुखार। बुखार में किसका खेल, खेलने का मन करता है? एक तो वीकनेस सी रहती है और ऊपर से जो बिटर, बिटर मतलब होता है कड़वा, कड़वी कड़वी दवाइयाँ भी खानी पड़ती हैं, मेडिसिन होती है दवाइयाँ, कड़वी दवाइयाँ खाने पड़ती हैं। और मेरे को तो मतलब मेरा तो ब्लड टेस्ट भी हुआ था। तो जसकीरत बोलते हैं कि ब्लड टेस्ट ये तो बहुत ही पेनफुल, मतलब बहुत ही दर्द हुआ होगा उसमें। रजत बोलता है कि नहीं, कोई ऐसा दर्द नहीं हुआ, ऐसा लगा जैसे कि नीडल, नीडल होती है सुई, सुई प्रिक करी, मतलब चुभोई मेरी फिंगर पे, और ऐसा लगा जैसे किसी चींटी ने काट लिया हो, और दो तीन ड्रॉप्स मेरे ब्लड की ले ली और टेस्ट करने के लिए भेज दी, और इससे मुझे पता लगा जब मेरे ब्लड का टेस्ट हुआ कि मेरे को मलेरिया है। अब नैन्सी बोलती है but you get malaria when a mosquito bites you. तो वो कहती है कि मलेरिया तो तब होता है जब मॉस्किटो कोई मच्छर काटता है। रजत बोलता है हाँ, ब्लड टेस्ट से भी हमें यही पता लगा। अब जसकीरत बोलती है कि यहाँ मेरे घर में भी बहुत सारे मस्कीटोज़ हैं, बहुत सारे मच्छर हैं, बट मेरे को तो मलेरिया नहीं हुआ। अब नैन्सी बोलती है कि हर मस्कीटो की बाइट से, बाइट का होता मतलब होता है काटना, हर मस्कीटो, हर मच्छर के काटने से मलेरिया नहीं होता है। एक स्पेशल मस्कीटो होता है जो मलेरिया कैरिंग मस्कीटो होता है, उसी के काटने से मलेरिया फैलता है। आरती बोलती है मगर सारे के सारे जो है मस्कीटो, सारे मच्छर मेरे को तो एक जैसे लगते हैं। रजत बोलता है कि कुछ डिफरेंस होता है सारे मस्कीटो में। अब इसमें ये वाली जो पिक्चर है इसमें दिखाया गया है कि किस तरीके से मलेरिया जब का टेस्ट होता है तो कैसे ग्लास की स्लाइड पर ब्लड लिया जा रहा है, और मलेरिया जो है फैलता है वो है फीमेल मॉस्किटो के थ्रू। एनोफिलीस उस जो होता है मस्कीटो, उसका नाम होता है फीमेल मस्कीटो एनोफिलीज, उसकी वजह से मलेरिया फैलता है। अब डॉक्टर मरियम जो है इस ब्लड का जो सैंपल लिया गया है इसको माइक्रोस्कोप में देख रही हैं। माइक्रोस्कोप में कोई भी चीज़ थाउजेंड टाइम्स बिगर दिखती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा बड़ी दिखती है कोई भी चीज़ माइक्रोस्कोप में।
अब नैन्सी बोलती है, ये हमें बताई गई थी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन अब फिर बच्चों की कन्वर्जेशन पे आ जाते हैं। कन्वर्जेशन का मतलब होता है बातचीत। तो नैन्सी बोलती है कि did they take the blood from the place where the mosquito had bitten you तो क्या मतलब जहाँ पर मस्कीटो ने तुम्हें काटा था, उसी जगह से ब्लड लिया गया? रजत कहता है ऑफ़ कोर्स not ऐसा कैसे हो सकता है? उन्हें कैसे पता होगा कि मस्कीटो ने मुझे कहाँ काटा? फिर नैन्सी बोलती है, अगर ऐसा नहीं तो फिर मलेरिया ये है, तुम्हें हुआ है, ये कैसे पता लगा जब उन्होंने उस जगह से ब्लड नहीं लिया तो? आ, तो फिर आरती बोलती है आ, कि मतलब सॉरी इसमें है कि फिर वो बोलता है कि do you think they could see something in the blood तुम्हें क्या लगता है कि क्या वो ब्लड में कुछ देख सकते हैं? तो इसमें आगे हम पढ़ेंगे। अब हमें इसमें बता रहे हैं कि मेडिसिन फॉर मलेरिया मलेरिया के लिए जो मेडिसिन होती है वो मतलब कैसी होती है? तो पहले क्या होता था, बहुत ही पुराने समय से ही जो सूखा पाउडर बार्क बार्क होता है, देखिए जो पेड़ का जो तना होता है ना, उसमें से बाहर की तरफ़ उसकी छाल जैसी निकलती है ना, वही होता है। वो चिंचोना एक पेड़ होता है, उससे मेडिसिन बनाई जाती थी मलेरिया के लिए पुराने समय में। अर्लियर पीपल क्या करते थे, बॉईल करते थे बार्क को, फिर उसको पाउडर में बना देते थे और उसमें मतलब घोल करके पानी के थ्रू उसको पी लेते थे। अब क्या है, यही चीज़ टैबलेट्स के फॉर्म में बनाई गई है। अब आता है, हमने मलेरिया के बारे में पढ़ लिया इससे पहले। अब हम लोग जो है पढ़ रहे हैं एनीमिया के बारे में। एनीमिया जो है आयरन की कमी हो जाती है जब हमारे ब्लड में, तो उसको हम एनीमिया बोलते हैं। फिर आरती बोले you know I also had I also had to get a blood test done. मेरे को भी मतलब एक बार ब्लड टेस्ट करवाना पड़ा था और मगर जब मैंने ब्लड टेस्ट करवाया था तो मेरी तो मतलब बहुत सारा खून निकाला गया था पूरी सिरिंज में भर के। सिरिंज होती है वो जो इंजेक्शन होता है ना उसकी सुई से जो मतलब ब्लड लिया जाता है उसमें, तो उस पूरा भर करके मतलब उसमें मेरा ब्लड का टेस्ट जब हुआ था तो इतना सारा ब्लड लिया गया था और मुझे बताया था कि अनीमिया हो गया है। रजत कहता है कि ये क्या होता है, तो आरती बताती है कि डॉक्टर ने कहा था जब हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है या फिर आयरन की कमी हो जाती है ब्लड में, उसको अनीमिया बोलते हैं। डॉक्टर ने मुझे मेडिसिन दी ताकि मतलब मेरी बॉडी में स्ट्रेंथ आ पाए। उन्होंने मुझे जैगरी, जैगरी होता है गुड़, गुड़ खाने को कहा, आंवला खाने को कहा और ज़्यादा जो है हरी सब हरी पत्ती वाली सब्जियां खाने को कहा, क्योंकि इन सब चीज़ों में आयरन होता है। फिर नैन्सी बोलती है कि आयरन जो है, लोहा है, ये हमारे ब्लड में कैसे हो सकता है। फिर जसकीरत बोलती है कि मैंने भी ऐसा कुछ यस्टरडे, कल ही न्यूज़पेपर में पढ़ा था। रजत हंसने लगता है। तो रजत बोलता है कि मतलब तो क्या तुमने आयरन खाया था क्या? तो फिर आरती बोलती है नहीं, ये वो वाला आयरन नहीं होता है जो चाबियों में बनता है, जिससे चाबियां बनती हैं। मुझे एक्चुअल में तो पता नहीं है, आरती बोलती है कि होता क्या है, मगर बहुत सारी जो हरी सब्जियां होती हैं वो उसमें आयरन होता है, उनको खाने से मेरा हीमोग्लोबिन भी बढ़ गया था, ठीक हो गया था। अब anaemia common in Delhi school, Delhi के स्कूल में जो है सर्वे वगैरह हुआ था 2007 में, तब पता लगा था कि बच्चों में मतलब काफ़ी बच्चे एनीमिक हैं, मतलब आयरन का लेवल काफ़ी कम है उनके ब्लड में।
तो ये ब्लड रिपोर्ट वगैरह है उसकी। अब इसमें बेबी मस्कीटोज़, अब बेबी बच्चे मस्कीटोज़ क्या होते हैं? तो जसकीरत बोलती है कि एक पोस्टर लगा हुआ है मलेरिया का हमारे क्लासरूम के बाहर। तो इसमें ये क्या लिखा हुआ है? Are you living, are you inviting mosquitoes, क्या आप मस्कीटोज़ को इनवाइट कर रहे हैं, बुला रहे हैं? देखिए जहाँ पर भी पानी इकट्ठा हो जाता है ना जिस जगह पर, वहाँ पर मच्छर पैदा होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है। तो पानी इकट्ठा ना होने दें किसी बर्तन में या किसी मतलब जैसे कि बाल्टी वगैरह में या प्लास्टिक की किसी बॉटल में, उसकी वजह से मच्छर पैदा हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं कि मस्कीटो किस तरीके से आप बच सकते हैं। मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, ये सारी की सारी चीज़ें मच्छरों के काटने से फैलती हैं। अब पानी घर के आसपास पानी को गड्ढों में इकट्ठा ना होने दें, वाटर बॉटल्स, कूलर्स में जो है पानी उसको एक हफ्ते से ज़्यादा ना रखें, साफ़ करते रहें। मस्कीटो से बचने के लिए नेट्स का इस्तेमाल करें जब आप सोते हैं, और केरोसिन स्प्रे कर दें पानी में अगर कहीं किसी जगह पानी इकट्ठा हुआ है। अब रजत बोलता है कि पोस्टर क्या लार्वा के बारे में जो कह रहा है ये क्या होता है? लार्वा क्या होते हैं? बेबी मस्कीटोज़ होते हैं। जब छोटे छोटे बच्चे मस्कीटो होते हैं ना, वो कीड़े जैसे दिखते हैं, उसको ही लार्वा कहते हैं। वो मस्कीटो जैसे बिल्कुल भी नहीं दिखते। तो आरती ने कहा कि तुमने उसको कहाँ देखा? तो नैन्सी बताती है कि मेरे घर के पीछे साइड क्या था, एक ओल्ड पॉट, पुराना पॉट था, उसमें पानी भर गया था और कई दिनों तक भरा रहा था, और उसमें छोटे छोटे से थ्रेड, धागे जैसे ना ग्रे कलर की चीज़ कोई तैर रही थी। मैं सरप्राइज़ हो गई जब मम्मी ने मुझे बताया कि ये जो है अंडे हैं मस्कीटोज़ के, मतलब मच्छरों के अंडे हैं जो वो देके गए हैं पानी में, और इनको मच्छरों के अंडे को ही लार्वा कहते हैं। और वो कहती है कि मैंने इसके बारे में रेडियो में भी सुना था। रजत ने फिर पूछा कि तुमने जब तुम्हें लार्वा दिखे, ये देखिए ये मस्कीटो का लार्वा दिखा रखा है इस वाली पिक्चर में हमें, ये देखिए छोटे छोटे से जो ये है ना थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स, मतलब जो होता है धागे जैसे हैं कुछ अजीब से, तो यही मस्कीटो के लार्वा है, मतलब मस्कीटो के अंडे हैं। तो रजत फिर कहता है कि तुम्हें मतलब जब तुम्हारे ऐसा हो गया पानी वानी भर के तुमने क्या किया? तो नैन्सी की ने कहा कि पापा ने एकदम जल्दी इमीडिएटली पानी को थ्रू कर दिया, मतलब पानी को फेंक दिया, उस पॉट को साफ़ किया और उसको उल्टा करके रख दिया ताकि उसमें पानी ना भरे। अब जसकीरत बोलते हैं कि शाजिया आंटी ने मुझे बताया था कि इवन फ्लाइज, फ्लाइज होती हैं मक्खी, जो घर में मक्खियाँ होती हैं ना, वो भी जो है बीमारी फैलाती हैं, स्पेशली हमारे स्टमक प्रॉब्लम, मतलब पेट से रिलेटेड बीमारियाँ जो हैं वो फ्लाइज मक्खियाँ फैलाती हैं। रजत बोलता है कि मगर वो तो काटती नहीं है, तो वो किस तरीके से फैलाती हैं? तो देखिए देखिए लार्वा को लेंस से देखते हैं ना तो ऐसा दिखता है गंदा सा, देखिए। हाँ, तो जो मक्खियाँ हैं ना वो हमारे खाने पर बैठ जाती हैं, तो वो जो गंदी जगहों पर बैठती हैं फिर हमारे खाने पर आकर के बैठ जाती हैं, तो इस तरीके से वो जो है बीमारियाँ फैलाती हैं। अब मस्कीटो चेक ये है कि पानी ना भरने दें ऐसे जगहों पर ताकि बीमारी फैलती है क्योंकि उनसे। अब इसमें यही है कि जो एक हरी हरी सी चीज़ जो उग जाती है, जैसे कि जहाँ पर पानी वाली जगह होती है वो स्लिपरी भी हो जाती है, आपका पैर भी फिसल सकता है, उसको हम एल्गी कहते हैं। पॉन्ड वगैरह साफ़ रखने चाहिए ताकि उसमें जो है मच्छर पैदा होने की जो वो है टेंडेंसी वो ना बढ़ पाए। अब हमें इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी बताई है कि साइंटिस्ट ने पीप किया। पीप का मतलब होता है झांकना। साइंटिस्ट ने झांका मस्कीटो के स्टमक में। साइंटिस्ट ने मस्कीटो के स्टमक में झांका। और इनके लिए आ, मतलब इन्होंने इन्वेंशन की थी कि जो मलेरिया है वो मच्छर के काटने से फैलता है। तो ये रोनाल्ड रॉस इन्होंने ये बताया था और इसके लिए इन्हें जो है नोबेल प्राइज़ भी मिला था। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग इंसिडेंट था जो हुआ था काफ़ी मतलब हंड्रेड्स ऑफ़ ईयर्स अगो कई सौ, दो सौ साल पहले ये बात हुई थी। साइंटिस्ट ने पता करा था कि मस्कीटोज़ जो हैं वही मलेरिया को फैलाते हैं। इसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो ये जो है रोनाल्ड रॉस ये बताते हैं कि इनके फादर जो है एक जनरल थे आर्मी में, इंडियन आर्मी में। इंडिया में जो आर्मी थी ब्रिटिशर्स की, उसके जनरल थे इनके फादर। और ये भी क्या है डॉक्टर ये डॉक्टर बनने की पढ़ाई कर रहे थे और मगर इनको स्टोरी लिखना, पोएट्री लिखना, म्यूज़िक, ड्रामा, इन सब में काफ़ी इंटरेस्ट था और जब इनको फ्री टाइम मिलता था ये यही करते थे। उस समय में बहुत सारे लोग जो है बीमारी से मतलब बीमार पड़ जाते थे मलेरिया से। उस समय ये नहीं पता था कि किस तरीके से मलेरिया फैलता है तो ये तब फैलता था जब बहुत ज़्यादा बारिश, जहाँ पर बहुत ज़्यादा स्वैम्प्स हो, स्वैम्प्स होते हैं, जैसे कि लेक में बहुत ज़्यादा पानी भर जाए, जो दलदल तरीके के बन जाए, वो स्वैम्प्स होते हैं। जहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा होता था जिन इलाकों में, उन इलाकों में ये डिसीज़, ये बीमारी बहुत ज़्यादा फैला करती थी। लोगों को लगा कि ये जो इलनेस है, ये बीमारी जो है, ये पॉइजनस गैस से फैलती है, किसी जहरीली गैस की वजह से, जो कि डर्टी स्वैम्प्स में से, जो डर्टी दलदल वगैरह होते हैं ना, उनमें से जो गैस निकलती है, इसलिए इसका नाम मलेरिया रखा। माल मतलब होता है बुरा, एरिया मतलब एयर, तो बुरी हवा की वजह से ये बीमारी फैलती है, ऐसे इसका नाम पड़ा। मगर जो है डॉक्टर ने एक बार जो है काफ़ी सारे पेशेंट आए थे, उसका ब्लड टेस्ट करने के लिए ब्लड लिया, तो डॉक्टर ने देखा कि जो ब्लड था ना पेशेंट का, उसमें कुछ छोटे छोटे से कीड़े टाइप के थे पेशेंट के ब्लड में। तो ये कहते हैं कि मेरे प्रोफेसर को इसके बारे में कुछ आइडिया था, वो उनको मतलब लगता था कि ये शायद ये बीमारी जो होती है मस्कीटो से होती है। फिर ये कहते हैं उनके स्टूडेंट के तौर पर मैंने भी कहीं बहुत सारा टाइम अपना बिताया है मच्छरों को पकड़ने के लिए, उनको ऑब्जर्व करने के लिए, और हम उनको खाली बॉटलों में पकड़ते थे और दिन रात मस्कीटोज़ पकड़ा करते थे और फिर देखा करते थे कि मतलब क्या सच में मस्कीटो से ही फैलता है। और हम लोग लोगों को मतलब मस्कीटो बाइट के लिए पैसा भी दिया करते थे कि मतलब उनको मस्कीटो काटे, फिर हम उन्हें पैसा देंगे, फिर हम टेस्ट करेंगे कि कहीं इससे मलेरिया तो नहीं फैल रहा। फिर ये कहते हैं कि सिकंदराबाद का वो टाइम मुझे मतलब बहुत अच्छे से याद है, जब हम झांका करते थे मस्कीटो के पेट में, हम घंटों घंटों बिता दिया करते थे माइक्रोस्कोप से मस्कीटो को देखने के लिए। मेरी नेक जो है रात के टाइम तक स्टिफ अकड़ जाती थी और आँखों से कुछ भी क्लियर नहीं दिखता था, क्योंकि मस माइक्रोस्कोप के छोटे से बिंदी सी होती है वो जिसमें से देखते हैं बहुत ही ज़्यादा, मतलब हम पूरे दिन रात उसमें देखा करते थे। और इतनी गर्मी में भी हम लोग पंखा नहीं चला सकते थे, क्योंकि अगर पंखा चलाते तो सारे मच्छर उड़ जाते।
फिर इन्होंने कहा कि एक बार मेरे को भी मलेरिया हो गया था, फिर हमने कहीं, कई मंथ्स महीनों बिता दिए, मगर हम कुछ भी नहीं पता कर पाए। फिर हमने एक दिन कुछ अलग तरीके के मच्छर पकड़े जो काफ़ी अलग से दिखते थे। वो ब्राउन से कलर के थे और उनके जो विंग्स थे, उनके जो पंख थे, उन पे स्पॉट्स थे, वाइट कलर के स्पॉट से लगे हुए थे। हमने उनके स्टमक को देखा तो उनका जो फीमेल मस्किटो था ना, उसमें उसी तरीके की जो है चीज़ें वायरस जैसी वो गंद मतलब जो पेशेंट के उसमें दिखे थे ना, जैसे कीड़े टाइप के हों उसी तरीके के कीड़े बिल्कुल इस इस वाले फीमेल जो मस्कीटो थे, इसके पेट में हमें देखने के लिए मिले। तो हमने कंफर्म हो गया हमें कि मलेरिया मच्छरों से ही फैलता है। फिर दिसंबर 1902 में रोनाल्ड रॉस को हाईएस्ट अवार्ड दिया गया डिस्कवरी के लिए, नोबेल प्राइज़ की जो मेडिसिन की डिस्कवरी थी उसके लिए। और 1990 1905 में उनकी डेथ हुई तो उनके लास्ट वर्ड थे कि I will find something new, मैं कुछ नया खोजूँगा। तो ये चैप्टर जो है हमारा हो गया है कंप्लीट। Thank you.